ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।
नमस्कार, मैं हूं firoj hashmi. आज सुबह साढ़े ग्यारह बजे मुंब्रा स्टेशन पर न्यू ऑटो रिक्शा यूनियन के मेंबर बालू को एक रिक्शे वाले ने थप्पड़ मार दिया और उसके बाद हंगामा खड़ा हो गया। रिक्शे वाला इलीगल तरीके से रिक्शा चलाता था और वो यूनियन के बाहर से पैसेंजर भर रहा था, तभी बालू ने समझाने की कोशिश की। इसी बीच रिक्शे वाले ने बालू, जो न्यू रिक्शा यूनियन मेंबर है, उनको थप्पड़ मार दिया और उसके बाद mumbra police स्टेशन में हंगामा खड़ा हो गया और यहां तक मुंब्रा स्टेशन पर भी हंगामा खड़ा हुआ रहा और रिक्शे वाले ने हड़ताल शुरू कर दिया था, मगर कुछ देर बाद चालू हुआ। हमारे साथ इस्लामुद्दीन खान जुड़ चुके हैं, हम जानते हैं क्या जानकारी है। इस्लामुद्दीन खान, ग्यारह बजे की घटना है, न्यू रिक्शा यूनियन मेंबर बालू को थप्पड़ मारा और उसके बाद हंगामा खड़ा हो गया था। अब क्या सिचुएशन है, जिसको मारा गया, क्या उनसे आपकी बातचीत हुई है क्या, बोलिए।
जी बिल्कुल, आज जिस तरह से मुंब्रा रेलवे स्टेशन पर जो new taxi new auto rickshaw union के कार्यकर्ता हैं बाला साहब मुलिक, उनके साथ जो है एक घटना सामने आई, जिसके बाद ऑटो रिक्शा चालकों में एक हड़कंप मच गया और इनके साथ जो है झड़प की भी खबरें सामने आई हैं। इस पूरे मामले पर हम बाला साहब मुलिक से ही जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये पूरा मामला है क्या, क्या हुआ था सर?
रोड पे, हिंदी बोलो, रोड पे रिक्शा जो लगता है यूनियन के तरफ से रोड पे गाड़ी मत लगाओ, लाइन टू लाइन प्रवासी वाहतूक करो और ट्रैफिक जाम न होवे, ये हिसाब से हम लोग यहाँ बैठते हैं। और ट्रैफिक रिक्शा वाले को मैं बोला कि गाड़ी तू स्टैंड में डाल के प्रवासी वाहतूक करना, वो बोला नहीं करूँगा। उसने गाड़ी वहाँ भरा, भरने के बाद उसका गाड़ी खाली करने की कोशिश किया और बाद में गाड़ी उसके साइड में लगा के वो उसके बाप को भाई को बुलाया और सामने वाले ने थोड़ा मेरे को दमदाटी करके गाली गलौज किया और एक कान फाड़ खींचा
यानी एक लफा मारा?
हाँ, एक लाफा मारा।
नहीं, ऐसा बताया जा रहा है कि जो जिससे आपकी झड़प हुई है तो वो जो है इलीगल तरीके से ऑटो रिक्शा चला रहा था, उसके पास यूनिफॉर्म भी नहीं था, बैच भी नहीं था,
हाँ, इन बराबर। उसके बाद ड्रेस भी नहीं था, लाइसेंस भी नहीं था और और गाड़ी का पेपर क्लियर नहीं था और रोड पे गाड़ी प्रवासी वाहतूक कर रहा था। बोला ये ऐसा मत करो कि स्टैंड टू स्टैंड धंधा करो, ड्रेस पहनो, लाइसेंस भी साथ में रखो। हम रिक्शा वालों का सबको सूचना देता है।
तो आपने सुना कि जिस तरह से इन्होंने बताया कि और जो ट्रैफिक विभाग है उनका भी इसी तरह का फरमान है कि जो ऑटो रिक्शा चालक है वो यूनिफॉर्म पहने और बैच लगाए और लाइसेंस अपने साथ में लेकर चले। लेकिन इसके बावजूद भी मुंब्रा से हमेशा ये खबरें सामने आती हैं कि ऑटो रिक्शा चालक इलीगल तरीके से रिक्शा चला रहे हैं और जिसको लेकर काफ़ी हंगामा भी होता है। कई बार ट्रैफिक विभाग और रिक्शे वाले में झड़प की भी खबरें सामने आती हैं। लेकिन आज जिस तरह से ऑटो रिक्शा के जो ऑटो रिक्शा यूनियन के जो कार्यकर्ता है उनके साथ ही ऑटो रिक्शा चालक की झड़प हुई है। और इस पूरे मामले पर हम जो न्यू ऑटो रिक्शा यूनियन के अध्यक्ष है रामकृष्ण, हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर इस पूरे मसले पर उन्होंने क्या अभी तक पुलिस स्टेशन में इसके बारे में शिकायत दर्ज कराई है।
आ, हम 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 जब गए जब एन सी कराने, तब रामचंद्र सर खुद आए यहाँ पर और उन्होंने अच्छा कोऑर्डिनेट किया हम लोगों को। तो पुलिस वाले की तरफ से कुछ नहीं, और हमारे एन सी भी नोट कर ली है अभी। दूसरी बात ये क्या है कि रिक्शा वाला कोई कमजोर इंसान तो है नहीं भाई कि कोई भी आके आके हाथ उठा के जाएगा। ये सब हमारी ताकत है भाई और फैमिली है। पहली बात तो जरूरी नहीं कि वो कार्यकर्ता भी हटा, कोई भी रिक्शा वाले को कोई हाथ भी नहीं लगा सकता। क्यों, क्या, किस किस लिए, किस बेसिस पे? अभी उन्होंने बोला ये अभी ये अट्ठाईस साल से उन्होंने काम कर रहे हैं, scrap rickshaw illegal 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 जैसे लाइसेंस बैच नहीं है और पेपर्स नहीं है गाड़ी के, तो ऐसी लिस्ट बना के हम लोग ने पुलिस स्टेशन में भी इन्होंने लिस्ट दिया था, उसके ऊपर कार्रवाई कर रहे पुलिस, ऐसा नहीं है। हम लोगों को आश्वासन दिया कि देखो क्या एन सी के बाद
क्या उस व्यक्ति का नाम पता चला जो रिक्शा चला रहा था? क्या उस रिक्शे को जमा किया गया है पुलिस स्टेशन में या नहीं जमा किया गया है?
वो रिक्शे उसका नाम कुछ पता है, त्याचं नाव औरंगाबाद है, जानकारी तो मिला नहीं, लेकिन अभी मालूम पड़ेगा। अभी कोई बोल रहा है कोई वसीम वसीम गाड़ी नंबर वगैरह सब लेके उसकी कंप्लेंट कर दी है हम लोगों ने।
तो क्या गाड़ी पुलिस पकड़ी है अभी या नहीं पकड़ी है?
अभी तो हम लोग ने हाफ एन आवर पहले हम लोग ने कंप्लेंट करा है, अभी इंशाल्लाह हम लोग रिपोर्ट के लिए इंतजार कर रहे
ऐसी खबरें आ रही थी कि आप लोग जो है रिक्शे को बंद करने वाले हैं, हड़ताल पे जाने वाले हैं।
हैं। नहीं नहीं, रिक्शा कोई बंद नहीं किया, ये सब हमारे भाइयों ने अपनी मोहब्बत से सबके लिए, ठीक है, जरूरी नहीं, ये यूनिटी है हमारी, एकता है हमारी, कि एक को किसी को हो जाता तो सब लोग उसके लिए खड़े होते हैं।
जी बहुत बहुत शुक्रिया इस्लामुद्दीन जानकारी देने के लिए। फिलहाल mumbra police ने इनकी शिकायत दर्ज कर ली है और उस इनलीगल रिक्शा चलाने वालों पर कार्रवाई की है। जिस तरह से वातावरण सामने आया था, मामला काफ़ी बढ़ सकता था, लेकिन mumbra police ने मामला दर्ज कर लिया है और रिक्शा यूनियन के अध्यक्ष रामकृष्ण भगत ने मामले को शांत कराया है। कुछ ही देर में फिर से रिक्शा सड़कों पर दौड़ने लगी है। इसी के साथ समाज राजनीति से जुड़ी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहे Prahar Times.